हाँ तो नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। सॉरी जी आ, कोई आ गया था ऑफिस में तो उनसे मिलने में थोड़ा टाइम लग गया। प्यारे बच्चों हम ना भी नहीं कह सकते थे। आ, कुछ होते हैं आपके जीवन में कुछ ऐसे लोग जैसे आपके आ, सर हैं, दोस्त वगैरह हैं, तो ऑफिस में आ गए थे इसलिए हमने थोड़ा सा टाइम लगा, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। लेकिन प्यारे बच्चों हाँ, एक चीज़ का और हम आपसे वादा करते हैं कि इस चैप्टर से आपका एग्जाम में एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या एक भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं छूटेगा, हम इसका आपको वचन देते हैं प्यारे बच्चों। तो क्या आप सभी लोग इस चैप्टर को पढ़ने के लिए तैयार हैं? हमारा हिंदी दो है बच्चों, पहला हिंदी जिसका नाम गोधूली है, दूसरा हिंदी जिसका नाम वर्णिका है। वर्णिका हम इसलिए पहले पढ़ा देते हैं ताकि वर्णिका से संबंधित कोई भी क्वेश्चन बच्चों आपसे नहीं छूटे, बहुत आसान है वर्णिका, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आप हमें क्षमा करेंगे कि मैं थोड़ा सा लेट हो गया, आ, कोई आ गया था ऑफिस में तो उनसे मिलने में मुझे थोड़ा सा टाइम लग गया। बच्चों हम लोग पढ़ रहे हैं हिंदी में वर्णिका, और आपको पता है कि हिंदी का मतलब होता है अपना परिवार, Disha Online Classes. और हम लोग हिंदी में चौथा नंबर चैप्टर नगर पढ़ने वाले हैं। नाम क्या है बच्चों? नगर। और हम लोग संपूर्ण कहानी को आज समझने वाले हैं और हम आपसे वादा करते हैं, बस आप अपना मतलब मतलब एक सेकंड के लिए भी अपना ध्यान बच्चों कहीं मत हटाना, आप एकदम पूरा समझ पाएंगे। चलिए आप अपना एक छोटा सा काम कीजिए, अपने सारे दोस्तों में जितना ज्यादा हो सके इस क्लास को सबसे पहले शेयर कीजिए बच्चों, जल्दी से जितना ज्यादा हो सके अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने टेलीग्राम ग्रुप में, जहां पर भी हो सके इस क्लास को जल्दी से आप सभी लोग शेयर कर दीजिए फटाफट से, बहुत स्पीड में, बहुत स्पीड में प्यारे बच्चों शेयर कर दीजिए, ठीक है। एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड। चलिए ठीक है बच्चों, हाँ हम आ चुके हैं आपके सामने। यस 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 यस, बहुत बढ़िया बच्चों, ठीक है। हाँ तो हम लोग इस कहानी को समझने वाले हैं। आज का मोटिवेशन देखना बच्चों, कहते हैं कि मेहनत वो सुनहरी चाबी है, मेहनत वो सुनहरी चाबी है जो बंद भविष्य के ताले भी खोल देती है। बच्चों जीवन में कुछ अगर अच्छा करना है तो हमें क्या करना चाहिए, एक बार बताओ। जीवन में हमें अगर कुछ अच्छा करना है तो हमें क्या करना चाहिए? सॉरी बच्चों, हमने पेड क्लास में इस <laughs> इसे शेयर नहीं किया है, तो एक बार बच्चों मैं पेड क्लास में इसको शेयर कर देता हूं, नहीं तो बच्चे कहेंगे गुरुजी हमें आप बताए भी नहीं। <laughs> ठीक है, बच्चे कहेंगे सर हमें बताए भी नहीं, ठीक है। तो एक बार बच्चों मैं पेड क्लास में शेयर कर देता हूँ, नहीं तो बच्चे कहेंगे सर हमें बताए भी नहीं, आप क्लास ले लिए, फिर ऑफिस में कॉल करके रोएंगे सब। <laughs> ठीक है, आप लोग जहां शेयर करना है कर दीजिए। <clears throat> बच्चों इसके पहले जो तीन चैप्टर हुआ है आप लोगों को वो कैसा लगा बताइए जल्दी से। इसके पहले जो तीन चैप्टर हुआ आप लोगों को कैसा लगा? सर मुझे बहुत अच्छा लगा, मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। हर जगह शेयर हो गया, जल्दी से बताइए।
आप लोग भी कर दीजिए, नहीं तो आपका कोई दोस्त होगा जो आपको बाद में बहुत बोलेगा कि आपने संजय सर ने हिंदी पढ़ा दिया और आपने शेयर भी नहीं किया, ठीक है। चलो बच्चों सबको शेयर कर दीजिए, हर व्हाट्सएप ग्रुप में, हर टेलीग्राम ग्रुप में, हर जगह कर दीजिए बच्चों, ठीक है। मेहनत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इसका नोट्स आपको मिलेगा या मिल गया है बताओ? इसका नोट्स बच्चों आपको मिलेगा या पहले से ही मिल चुका है? आप बोलेंगे सर इसका नोट्स हमें पहले ही मिल चुका है। बच्चों आज सुबह ही हम लोग पूरा हिंदी का जो वर्णिका वाला हिंदी था इसका नोट्स हम पहले ही डाल चुके हैं, ठीक है, पहले ही नोट्स डाल चुके हैं। बच्चों ध्यान दीजिए इसका नोट्स कैसे ले, जो, जो भी, जो भी नए बच्चे हैं ध्यान दीजिए, मैट्रिक बोर्ड परीक्षा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, मैट्रिक बोर्ड परीक्षा की तैयारी, तो ड्रीम 450 प्लस हमारा कोर्स है बच्चों, जिसमें आपको सब कुछ मिलता है, है ना, आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं और पीडीएफ नोट्स, ऑनलाइन टेस्ट सब कुछ मिलता है बच्चों। बस ये टेस्ट नहीं हो रहा, ये भी बहुत जल्दी होगा। फीस 499 है। जो बच्चे अभी तक नहीं लिए हैं नोट्स <clears throat> उसके लिए मैं बता देता हूँ एक नंबर, इस पर आप कॉल करना और आपको ये नोट्स मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। अगर आपको नोट्स नहीं मिला है तो फीस जमा करना, इस पर कॉल करके double seven double zero eight seven nine four five three, ऐसा आप इस पर कॉल करके बोलेंगे मुझे नोट्स चाहिए, 499 में ऑल सब्जेक्ट का आपको नोट्स मिलता है, ये नोट्स भी मिल जाएगा। तो बच्चों अब जल्दी बताइए, कहानी में, किसी भी कहानी में मुख्य चीज क्या होता है? किसी भी कहानी को पढ़ने से पहले मेन मेन चीज क्या होता है जल्दी बताओ। सबसे मेन होता है बच्चों उसका लेखक परिचय। जो कहानी पढ़ रहे हैं इसका नाम है बच्चों नगर, कहानी का नाम है नगर, ठीक है, कहानी का नाम नगर है। सबसे पहले कोई भी कहानी पढ़िए तो उसका लेखक परिचय को पढ़िए बच्चों, ठीक है। आप ये बताओ किसके, है ना, इसके लेखक कौन है, जल्दी से बताना कि इसके लेखक कौन है। देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आता है। बच्चों नगर जो कहानी पढ़ेंगे उसमें लेखक परिचय को देखेंगे। इसके जो लेखक हैं उनका नाम है सुजाता बच्चों, लेखक का नाम क्या है? सुजाता, सुजाता, ठीक है। अब बच्चों अगर हम बात करते हैं, है ना, इसके जन्म की, है ना, यह बच्चों कैसी कहानी है, अगर आपसे पूछा जाए किस भाषा की कहानी है, तो आप कहेंगे सर इस भाषा, है ना, भाषा जो है इसकी वो तमिल है। क्या है बच्चों? भाषा है तमिल। अगर आपसे पूछा जाए कि सुजाता का जन्म कब हुआ था, तो आप बच्चों कहना, देखो हर चीज हम याद करवाते हैं, कोई भी चीज बच्चों पहले से लिखा नहीं है, हर चीज हम आपके सामने लिखेंगे और हर चीज आपको याद करवाएंगे, आपको बिलीव करवाएंगे कि चीज कैसे याद होता है बच्चों, ठीक है। हर चीज आपको हम यहीं पर याद कराएंगे। जन्म हुआ था बच्चों 3 मई, जन्म कब हुआ था बोलो, जन्म कब हुआ था बच्चों? तो आप कहेंगे सर जन्म हुआ था 3 मई 1935 को, 3 मई 1935 को, 3 मई 1935 को। अब ये सब चीज को एक साथ कैसे याद करें? सब चीज को एक साथ याद करने का ट्रिक है बच्चों। क्या है ट्रिक है? बोलो कौन सा है? ये देखो, ये है सुजाता। ये क्या है? ये है बच्चों सुजाता, ध्यान देना, ये है सुजाता, ये है सुजाता। और बच्चों ध्यान रखना इसका ट्रिक है, सुजाता, सुजाता नगर में, नगर में, नगर में पैंतीस रुपए किलो, पैंतीस रुपए किलो, पैंतीस रुपए किलो तेल बेचती है। क्या बेचती है बच्चों? तेल बेचती है। बताओ सुजाता क्या करती है? मैंने ट्रिक बनाया है, मैंने ट्रिक बनाया है कि सुजाता नगर में पैंतीस रुपए किलो तेल बेचती है। इसका मतलब ये हुआ कि नगर कहानी क्या, ना ना, नगर कहानी क्या बच्चों, अगर हम देखें लेखक कौन है तो आप कहेंगे नगर कहानी के लेखक या लेखिका है सर, लेखक है सुजाता। कौन है? सुजाता है। और 35 का मतलब ये हुआ, 35 का मतलब ये हुआ कि इसका जो जन्म हुआ था वो 1935 में हुआ था, जन्म 1935 में हुआ था। और तेल का मतलब क्या हुआ? तेल का मतलब क्या हुआ? यह कैसी कहानी है बच्चों? तो तेल का मतलब हुआ कि यह तमिल कहानी है। क्या है बच्चों बताओ? तेल का मतलब हुआ यह तमिल कहानी है। तेल का मतलब हुआ यह तमिल कहानी है। तेल का मतलब हुआ यह तमिल कहानी है। तो प्यारे बच्चों, क्या आप लोग यहां तक समझ चुके हैं? तो एक बार फटाफट से सब लोग क्लास को लाइक कर दीजिए। अभी बच्चों 1100 लाइक्स तुरंत होने चाहिए, फटाफट से बताओ क्या आप समझ चुके हो? यस और नो? यस और no? Yes sir, yes sir, yes sir, हम पूरा समझ चुके हैं। हमें कुछ भी पूछ लीजिए, जैसे कि, अ, नगर कैसी कहानी है, किस भाषा की है, तो कहेंगे तमिल है। और इसके लेखक कौन है? सुजाता। इसका जन्म हुआ था 3 मई 1935 को। अब बच्चों थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और लेखक के बारे में हम और जानने का प्रयास करते हैं। पूछा जाए बच्चों कि इसका वास्तविक नाम क्या है, वास्तविक नाम एग्जाम में आता है कि सुजाता का वास्तविक नाम क्या है, तब आप कहते हैं सर इसका वास्तविक नाम है एस रंगराजन। क्या नाम है? है ना, एस रंगराजन। क्या नाम है बच्चों? एस रंगराजन। एस रंगराजन इसका वास्तविक नाम है बच्चों। एस रंगराजन इसका वास्तविक नाम है, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, अब आप बोलोगे कि सर, है ना, अब आप बोलोगे, ठीक है, अब आप बोलोगे कि सर ये कहानी है तमिल भाषा में, ये कहानी है तमिल भाषा में और हम पढ़ रहे हैं हिंदी भाषा में, तो इसको हिंदी में करने वाले कौन थे? अनुवादक की बात करते हैं। इस कहानी के अनुवादक कौन है? हर चीज हम याद कराएंगे बच्चों। इस कहानी के अनुवादक कौन है? तो आप कहेंगे सर इस कहानी के, देखो फिर मैं आपको पूरी कहानी सुनाऊंगा, कहानी सुन के बच्चों आपके आंख में अगर आंसू ना आ जाए तो फिर मतलब कहानी सुनाना बेकार है। ठीक है, तो बच्चों कहते हैं इसके अनुवादक कौन है, तो कहते हैं ए जमुना। कौन है? ए जमुना। इसके अनुवादक हैं ए जमुना। ए जमुना इसके अनुवादक हैं, ए जमुना। अगर आपसे पूछा जाए बच्चों यहां पर कि एस रंग राजन का जन्म, एस रंगराजन का जन्म कहां हुआ था, पूछा जाए बच्चों कि सुजाता का जन्म कहां हुआ था, है ना, सुजाता का जन्म कहां हुआ था, तो बताना बच्चों कि सुजाता का जन्म कहां हुआ था। हर चीज हम यहाँ याद करवाते हैं, कोई भी चीज पहले लिखा हुआ नहीं है, हर चीज हम याद करेंगे बच्चों। तो सुजाता का जन्म जो है वो तमिलनाडु का, हमें चेन्नई है ना, चेन्नई, कहां पर? चेन्नई है ना, तमिलनाडु के चेन्नई में, तमिल, तमिलनाडु चेन्नई में ना, तमिलनाडु चेन्नई में इनका जन्म हुआ था। तमिलनाडु चेन्नई में इनका जन्म हुआ था। तमिलनाडु चेन्नई में सुजाता का जन्म हुआ था। बच्चों कहा जाता है इनके बारे में कि इन्होंने इनकी कितनी कृतियां प्रकाशित है, यानी इन्होंने कितने उपन्यास, कहानी वगैरह सब मिला करके इनकी कितनी कृतियां हैं, अगर पूछा जाए कि इनकी कितनी कृतियां हैं बच्चों, कितनी कृतियां हैं, कितनी कृतियां हैं मतलब कितना इन्होंने लिखा है, चाहे कहानी हो, उपन्यास हो, नाटक हो, कविता हो, सब मिलाकर इन्होंने कितना प्रकाशित किया है, इनकी कितनी कृतियां प्रकाशित हैं, प्रकाशित हैं, तो बच्चों कहना इनकी लगभग 25 से अधिक कृतियां, कितनी बच्चों, 25 प्लस है ना, 25 प्लस है ना, 25 प्लस कृतियां इनकी प्रकाशित हैं। एग्जाम में पूछा जाएगा निम्नलिखित में से किस लेखक के 25 से भी अधिक कृतियां प्रकाशित हैं, 25 से भी अधिक कृतियां प्रकाशित हैं, तो कहना बच्चों उसका नाम है, उनका नाम है, है ना, उनका नाम है, है ना, उनका नाम है क्या, सुजाता। नाम है बच्चों सुजाता। याद रखना कि उनका नाम क्या है, सुजाता उनका नाम है, जिसके 25 से भी अधिक कृतियां प्रकाशित हैं, 25 से भी अधिक कृतियां प्रकाशित हैं। ये जो कहानी हम पढ़ रहे हैं बच्चों, ये कहां से लिया गया है? अगर आपसे पूछा जाए कि जो कहानी हम पढ़ रहे हैं ये कहानी कहां से लिया गया है, अगर आपसे पूछा जाए कि यह कहानी कहां से लिया गया है, तो कहना बच्चों तमिल कहानियों से। कहां से? ये आधुनिक तमिल कहानियों से एक कहानी का संग्रह है, आधुनिक है ना तमिल कहानियां, उसी से इसको उठाया गया है। तो बच्चों यह कहना ये कहानी कहां से लिया गया है, तो कहना बच्चों आधुनिक तमिल कहानियों से, आधुनिक तमिल कहानियों से लिया गया है, आधुनिक तमिल कहानियों से इसको लिया गया है, है ना, अधिक है ना, आधुनिक तमिल कहानियों से इसे उठाया गया है। जो कहानी हम पढ़ने वाले हैं उस कहानी को कहां से उठाया गया है, तो आधुनिक तमिल कहानियों से इसको उठाया गया है। ये चीज आप याद रखेंगे। अगर बच्चों लेखक के बारे में आपको इतना पता हो गया, लेखक के बारे में आपको इतना याद हो गया, तो एक बार कमेंट बॉक्स में यस यस कर दीजिए, गुरुजी आनंद का भाव है, सब कुछ याद है। अब आप कहानी सुना सकते हैं। बच्चों जल्दी बताओ सर कृतियां क्या होता है? कृतियां का मतलब होता है उनकी पुस्तकें। बच्चों कितनी पुस्तकें प्रकाशित है, कितने लेख बोल सकते हो, लेख, कृतियां, ठीक है। बताओ आगे बढ़ जाए। अब आप कहानी सुनने के लिए तैयार हो? <laughs> रोगे नहीं ना? बताओ रोगे नहीं ना? किसी को रोना आ सकता है क्या? <laughs> चलो बच्चों अगर रोना आ सकता है तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले इस कहानी की जो मेन कैरेक्टर है उसको बनाते हैं। सबसे पहले इस कहानी की सबसे मेन कैरेक्टर बच्चों जो है उसको बनाते हैं। अब आप बोलोगे कि सर मेन कैरेक्टर कौन है? आपके सामने सबसे पहले मेन कैरेक्टर बन चुकी हैं, सबसे पहले मेन कैरेक्टर बन चुकी हैं। नाम बता दीजिए, नाम बता दीजिए, नाम बता दीजिए। तो आप सभी लोग बोलेंगे कि गुरुजी सबसे पहले इस कहानी की जो मेन कैरेक्टर है उसका नाम है पापपाती। क्या नाम है? पापपाती, है ना। शॉर्ट में हम लोग पापती भी बोलते हैं, जो कि इसका नाम है पापपाती बच्चों, ठीक है। अब इस कहानी की <laughs> दूसरी कैरेक्टर को बनाते हैं, जो कैरेक्टर बच्चों बहुत ही ज्यादा उदास रहती है, जो बहुत ही ज्यादा हमेशा रोने के मूड में ही रहती है। ये इसकी दूसरी कैरेक्टर है, ये है बच्चों इसकी अम्मा, है ना। क्योंकि बच्चों हिंदू लोग में हम लोग माँ कहते हैं और मुस्लिम लोगों में इसे अम्मा कहा जाता है, माँ ही है, अम्मा है, ठीक है।
अम्मा है बच्चों, तो हम इसे क्या बोलेंगे, इसकी अम्मा है जिसका नाम है वली अम्माल। क्या नाम है इसकी माँ का नाम क्या है बच्चों, इसकी माँ है जिसका नाम है वली अम्माल, है ना, वली, वली अम्माल बच्चों, वली अम्माल इसकी मम्मी का नाम है वली अम्माल। अब आप बोलोगे कि क्या सर इसके पिताजी हैं, <laughs> आपके मन में सवाल आएगा क्या सर इसके पिताजी हैं, मैं बोलूंगा सर पिताजी बिल्कुल नहीं हैं। यहीं से आपका वो वाला सीन आ जाएगा कि सर पिताजी नहीं हैं, मंगू के भी पिताजी नहीं थे सर, ये क्या बात है सर। दही वाली मगम्मा में भी उसके पति नहीं थे, दही वाली मगम्मा में भी पति नहीं थे, मंगू वाले के भी ना, मंगू के भी पा, पापा नहीं थे, और यहाँ पर क्या इसके पिताजी हैं, बोलो है, है ना, यस और नो। बच्चों अब इसके गांव की तस्वीर हम बनाने जा रहे हैं। ये है इसके गांव का घर, ये है बच्चों इसके गांव का घर आपके सामने बन रहा है। गांव का घर ध्यान से देखेंगे, एक एक बच्चा ध्यान से देखेगा, कोई बच्चा नहीं रहेगा कच्चा और नहीं रोएगा कोई बच्चा। ये है बच्चों गांव का घर, ध्यान से देखेंगे, सब लोग देखेंगे गांव का घर कैसा होता है, ठीक है ना। ये है बच्चों गांव का घर, देखेंगे सब लोग, ये है गांव का घर, ठीक है। ये है बच्चों इसके गांव का घर, ये है इसके गांव का घर। बताओ इसके गांव का नाम क्या था, बताओ बच्चों इसके गांव का नाम क्या था। आप सभी बोलेंगे मुन्ना डिप पट्टी इसके गांव का नाम था, मुन्ना डिप पट्टी, है ना, मुन्ना डिप पट्टी, मुन्नान डिप पट्टी, मुन्नान डिप पट्टी, डिप डिप पट्टी इसके नाम का, है ना, मुन्ना डिप पट्टी, मुन्नान डिप पट्टी बच्चों, मुन्नान, मुन्नान डिप पट्टी, है ना, डिप प आधा ट टी, है ना, डिप पट्टी बच्चों, ठीक है। थोड़ा बहुत मिस्टेक हुआ तो देख लेना, ऐसा ही कुछ नाम था, मुन्नान डिप पट्टी बच्चों, ये है उनके गांव का नाम, ठीक है। अब बच्चों अचानक क्या होता है, ध्यान से समझेंगे, एकदम ध्यान से, एकदम ध्यान से बच्चों। एक दिन क्या होता है, पापपाती को तेज बुखार होता है। पापपाती को क्या होता है बोलो, तेज बुखार होता है। अगर हम बात करें पापपाती की उम्र की, तो आप उम्र से समझ लेंगे कि ये बच्ची कैसी है। उम्र बता दीजिए, कोई बच्चा बता दो उम्र कितना है। गुरुजी सबको पता है पापपाती की उम्र लगभग 12 वर्ष है। कितनी है? 12 वर्ष की पापपाती है। और बच्चों पापपाती को हो जाता है तेज बुखार। क्या होता है बच्चों? तेज बुखार। और तेज बुखार के साथ अगर यहाँ पर बच्चों जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड होता है, यहाँ पर अगर आपका दर्द भी है, तेज बुखार है और बच्चों साथ में दर्द भी है, तो उसे हम लोग बोलते हैं मेनिनजाइटिस। क्या बोलते हैं? मेनिनजाइटिस। अगर आपसे पूछा जाए, लेकिन अभी मेनिनजाइटिस हम नहीं बोलेंगे, ये तो बड़े डॉक्टर बताएंगे। अभी बस ये पता है कि इसको तेज बुखार है। क्या है बच्चों बताओ? इसको तेज बुखार है। और तेज बुखार होने के बाद हम लोग क्या करते हैं, अपने आसपास के गांव के डॉक्टर के पास जाते हैं और गांव के डॉक्टर हमारे नब्ज को देखते हैं, अच्छा बुखार है, अच्छा बुखार है, तो हमें बड़े शहर भेज देते हैं। आप बताइए, अगर आज आपका तबीयत खराब होता है तो आपके डॉक्टर, आपके आसपास के डॉक्टर आपको कहाँ भेजते हैं? जैसे मेरे यहाँ बच्चों क्या होता है कि अगर मेरे गांव में किसी का तबीयत खराब होता है तो हमारे डॉक्टर कहते हैं कटिहार चले जाओ। क्या बोलते हैं? कटिहार चले जाओ। आप लोग के यहाँ के डॉक्टर कहाँ भेजते हैं, जल्दी बताओ।
ठीक है, आप लोग का भी कोई फिक्स जगह होगा। तो बच्चों इनको हो गया तेज बुखार, तो अब डॉक्टर ने इसे रेफर कर दिया, डॉक्टर ने इसे भेज दिया, डॉक्टर ने इसे भेज दिया एक बहुत ही बढ़िया शहर, एक बहुत ही बढ़िया शहर बनाने वाले हैं आपके सामने, एक बहुत ही बढ़िया शहर बसाने वाले हैं। इसका नाम रखेंगे हम मदुरई शहर। क्या नाम है बच्चों? मदुरई शहर की बात करते हैं। ये देखो आपके सामने एक मदुरई शहर बन गया, मदुरई शहर बन गया। अब बच्चों इस शहर में हम देखेंगे, यहाँ हम एक अस्पताल बनाने वाले हैं। अब आप लोग यहाँ पर देखते रहिएगा मन से कि सर अस्पताल कैसे बनाओगे आप। ये बच्चों यहाँ पर मदुरई शहर है और यहाँ पर हम एक अस्पताल बनाने वाले हैं, अस्पताल बनाने वाले हैं, अस्पताल बनाने वाले हैं, ठीक है। ये बच्चों दो मंजिला है ना, हम अस्पताल बना दिए। ये है बच्चों अस्पताल, है ना, ये है बच्चों शहर का अस्पताल, हॉस्पिटल है। ये क्या है? हॉस्पिटल है। ये है बच्चों हॉस्पिटल, है ना, हॉस्पिटल है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आप सभी लोग देखते हैं कि है ना, तो ये बताओ कि जब इन्हें तेज बुखार हो गया, <clears throat> जब इन्हें तेज बुखार हो गया तो प्यारे बच्चों, ठीक है, <clears throat> तो इनकी अम्मा को डॉक्टर ने कहाँ जाने की सलाह दी? यानी पापाती को तेज बुखार होने के बाद गांव के डॉक्टर ने या छोटे शहर के डॉक्टर ने इसे इलाज के लिए कहाँ भेजा? इलाज के लिए कहाँ भेजा? तो आप कहेंगे सर <laughs> इलाज के लिए इन्हें मदुरई शहर भेजा। मदुरई शहर में दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहले बच्चों ये जो मदुरई शहर है पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी है। एग्जाम में पूछा जाएगा पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कौन है? पांड्य लोगों की, तो बच्चों पांड्य लोगों की, पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कौन है बताओ? दूसरी राजधानी, राजधानी हम बात कर रहे हैं बच्चों तमिलनाडु की, और तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। अब यहाँ पर चेन्नई नहीं है, ऐसे आप बात कर रहे हैं जब तमिलनाडु की तो राजधानी चेन्नई होना चाहिए, लेकिन कहते हैं पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कौन है? एग्जाम में पूछा जाएगा पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कौन है, तो कहना बच्चों पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी मदुरई है। कौन है बच्चों? पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कौन है? मदुरई है ना, मदुरई है। कौन है? मदुरई। अब बच्चों ये जो मदुरई शब्द है इसको लेकर दो तीन क्वेश्चन <laughs> एग्जाम में बनते हैं। पहला क्वेश्चन बच्चों कि अंग्रेज लोग मदुरई को क्या बोलते थे और यूनानी लोग मदुरई को क्या बोलते थे? तो प्यारे बच्चों अगर किसी को पता है तो मुझे बताइए कि अंग्रेज लोग मदुरई शहर को क्या बोलते थे। अंग्रेज लोग, अंग्रेज लोग मदुरई शहर को क्या बोलते थे? तो अंग्रेज लोग जो थे मदुरई शहर को, मदुरई शहर को मदुरा बोलते थे। क्या बोलते थे? अंग्रेज लोग मदुरई शहर को मदुरा बोलते थे, मदुरा, ठीक है ना। और यूनानी लोग जब थे, यूनानी लोग, यूनानी लोग मदुरई शहर को क्या बोलते थे? यूनानी लोग मदुरई शहर को, मदुरई शहर को मेदोरा कहते थे। मेदोरा क्या बोलते थे? मेदोरा, मेदोरा। आप हंसोगे मुझे पता है, लेकिन बच्चों पढ़ना पड़ेगा। मेदोरा है ना, मेदोरा कहते थे ये लोग, इसे मेदोरा कहते थे, मेदोरा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, <clears throat> कितने बच्चों को ऐसा लग रहा है कि गुरुजी अगर यहां से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो मैं बता सकता हूं। पहला क्वेश्चन, पापपाती को इलाज के लिए कौन सा शहर भेजा गया था? तो सर आंसर होगा मदुरई। अगर पूछा जाए पांड्य लोगों की दूसरी राजधानी कौन थी या पांड्य लोग लोगों की दूसरी राजधानी कौन है, तो कहेंगे सर मदुरई। मदुरई को अंग्रेज लोग क्या कहते थे? तो अंग्रेज लोग इसे कहते थे मदुरा, और यूनानी लोग क्या कहते थे? मेदोरा कहते थे, मेदोरा कहते थे। अगर यहां तक क्लियर है तो आप मुझे यस कर दीजिए, yes sir, yes sir, yes. अब यहां से कहानी शुरू होता है, अब यहां से कहानी शुरू होता है। क्या उस कहानी शुरू करें? हम्म, चलिए बच्चों, अब पापपाती को एक बार सब लोग प्यारे बच्चों क्लास को लाइक कर लेना फटाफट से, लाइक करके दोस्तों वगैरह में शेयर कर लीजिए ताकि उन्हें लगे कि हाँ गुरुजी आज हिंदी पढ़ा रहे हैं। लाइक करके सब लोग शेयर कर दो बहुत तेजी में। यस सर, कर दिया, कर दिया। चलो अब क्या होगा इसका इलाज बच्चों, तो अब चलते हैं हॉस्पिटल के अंदर में। हॉस्पिटल के अंदर में आप सभी ने स्ट्रेचर देखा होगा, आप सभी ने स्ट्रेचर देखा होगा, इस तरह से हमारा स्ट्रेचर होता है बच्चों। और अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पर हमारी पापपाती लेटी है, कौन लेटी है? पापपाती। जैसे ही इसको अस्पताल ले जाया है ना, लेकर आया गया, तो ये पापपाती को लेटाया गया और यहाँ पर बच्चों डॉक्टर घेर के बैठे थे। एग्जाम में पूछा जाएगा कि पापपाती को कहाँ लेटाया गया था, तो कहना बच्चों पापपाती को स्ट्रेचर में, स्ट्रेचर पर लेटाया गया, स्ट्रेचर पर लेटाया गया, ये कहना। जैसे ही अस्पताल में लाया गया तो पापपाती को कहाँ लेटाया गया, तो कहना बच्चों स्ट्रेचर पर। फिर बच्चों यहां पर हुए है ना, फिर यहां पर हुए छह डॉक्टर। कितने डॉक्टर बताइए? एक डॉक्टर, दो डॉक्टर, उसके बाद यहां पर बच्चों तीन डॉक्टर, तीन डॉक्टर, और फिर यहां पर बच्चों चार डॉक्टर, चार डॉक्टर, और यहां पर बच्चों पांच डॉक्टर और एक डॉक्टर छह। एग्जाम में पूछा जाएगा कि पापपाती को कितने डॉक्टर घेर कर बैठे थे, आ, मतलब सॉरी, पापपाती को कितने डॉक्टरों ने घेरा था, कितने डॉक्टरों ने घेरा था, तो कहना गुरुजी पापपाती को कुल छह डॉक्टरों ने घेरा था। छह डॉक्टरों ने पापपाती को चारों तरफ से घेर लिया था। और कोई बच्चों उसका नब्ज देख रहे थे, कोई उसकी आंख देख रहे थे। यहां पर दो मशीन बच्चों, एक है ना, यहां पर हम एक मशीन की बात करेंगे, एक मशीन की यहां पर बात करेंगे बच्चों, उसका नाम है आप्थलम स्कोप। क्या नाम है? आप्थलम स्कोप है ना, आप्थल स्कोप एक मशीन है बच्चों, आप्थलम स्कोप। क्या नाम है? आप है ना, आप थलम, थलम स्कोप है ना, आप्थलम स्कोप एक मशीन है बच्चों। इस मशीन से, इस मशीन से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि आप्थलम स्कोप मशीन से क्या देखा जाता है, तो कहना बच्चों आंख की रेटिना को, है ना, आंख को देखा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि बच्चों बताओ कि आप्थलम स्कोप मशीन से क्या देखा जाता है, तो कहना <clears throat> कि आंख देखा जाता है। और डॉक्टर इसकी आंख में ऐसे लाइट जला जला करके देख रहे थे कि ये लड़की को क्या हुआ है, ये लड़की को क्या हुआ है। यहां पर जो सबसे मेन जो थे, सबसे जो हेड डॉक्टर थे, हेड डॉक्टर थे वो विदेश से पढ़ के आए थे। पूछा जाएगा हेड डॉक्टर कहाँ से पढ़ के आए थे, तो कहना बच्चों हेड डॉक्टर विदेश से पढ़ के आए थे। विदेश का मतलब कहाँ से? ब्रिटिश से। कहाँ से? ब्रिटिश से, मतलब इंग्लैंड से कह सकते हैं, है ना, ब्रिटेन से, है ना, ब्रिटेन बोल सकते हैं, ब्रिटिश बोल सकते हैं, है ना। ये बच्चों ब्रिटेन से पढ़ के आए थे, ब्री ब्रिटेन से पढ़ के आए थे। जो हेड डॉक्टर थे वो कहाँ से पढ़ के आए थे बताओ? ब्रिटेन से पढ़ के आए थे। और यहाँ पर एक चीज और याद रखना, जो हेड नर्स थी उसका नाम मिरांडा था। हेड नर्स जो थी उसका नाम क्या था बच्चों? मिरांडा था। हेड नर्स का नाम क्या था? हेड नर्स, है ना, हेड नर्स का नाम था मिरांडा। हेड का, है ना, हेड नर्स का नाम एग्जाम में पूछा जाता है तो कहना बच्चों हेड नर्स का नाम मिरांडा था। ठीक है, अब हम लोग कहानी में आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों हम जैसे ही अस्पताल में घुसते हैं तो सबसे पहले हमें क्या कहा जाता है बताइए? सबसे पहले हमें क्या कहा जाता है? आप कहेंगे गुरुजी सबसे पहले हमें कहा जाता है पर्ची कटवाने के लिए। क्या कटवाने के लिए? पर्ची कटवाने के लिए। ठीक है, आ, तो आ, जैसे ही आ, गई वहां पर तो इसकी मम्मी को बोला गया अच्छा ठीक है लड़की आ, <coughs> को हम लोग देख रहे हैं, आप जाइए सबसे पहले पर्ची कटवाइए। क्या कटवाने बोला? पर्ची कटवाने। जब ये पर्ची कटवाने गई तो वहां पूछा गया नाम क्या है। इसकी मां से, अकेली थी इसकी मां, इसके साथ में कोई नहीं था। डॉक्टरों ने पूछा क्या इसके साथ में और कोई है, तो मां ने बोला इसके साथ कोई नहीं है, हम अकेले आए हैं। तो बोला कि जाइए आप पर्ची कटवाइए। तो क्या माँ बेटी को छोड़कर जाना चाहती है? नहीं, तो माँ बेटी को छोड़कर नहीं जाना चाहती थी, फिर भी जाना पड़ा मजबूरी में। तो माँ गई पर्ची कटवाने, वहां पूछा नाम क्या है, तो बोला वली अम्माल। क्या बोला? क्या बोला? वली अम्माल। तो बोला आपका नहीं, आपका नहीं, रोगी का नाम क्या है? बोला वली अम्माल। मतलब पागल है क्या? मैं पूछ रहा हूं कि जो पेशेंट है जिसका इलाज करवाने आए हैं उसका नाम क्या है? बोला ओ उसका नाम पापपाती है। उसका नाम क्या है? पापपाती। उसका नाम है पापपाती। और उसके बाद उन्होंने एक पर्ची बनाकर, उन्होंने एक पर्ची बनाकर बच्चों उन्हें दिया, उन्होंने दिया। इसके पहले एक चीज बीच में और है, जब वो लाइन में लगी थी, जब वो लाइन में लगी थी पर्ची कटाने के लिए, जब वो लाइन में लगी थी पर्ची कटाने के लिए, तो वह मन ही मन अपने मरे हुए पति को कोस रही थी कि अपना तो मर के चले गए, अपना तो मर के चले गए और दुख भोगने के लिए मुझे छोड़ गए। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जब वल्ली अम्माल लाइन में लगी थी, कतार में लगी थी, तो मन ही मन किसे कोस रही थी? एग्जाम में पूछा जाएगा कि मन ही मन किसे कोस रही थी, तो कहना बच्चों कि मन ही मन जब ये वली अम्माल लाइन में लगी थी, जब ये वली अम्माल को देखो ध्यान से, जब ये वली अम्माल है और ये लाइन में लगी है, ये हमारा लाइन लगा है और यहाँ पर्ची काटने वाला बैठा है, तो जब वली अम्माल लाइन में लगी थी तो मन ही मन किसे कोस रही थी? तो अपने मरे हुए पति को, अपने मृत पति को मन ही मन कोस रही थी।
मन ही मन ही मन बोल रही थी, खुद तो मर के चले गए और मुझे कष्ट भोगने के लिए छोड़ दिया। इतने बड़े शहर में मैं अकेले कैसे इलाज कराऊंगी, कैसे इलाज कराऊंगी अपनी बेटी की। अब बच्चों क्या हुआ, जब इसे जब इसे एक सादा पन्ना दे दिया गया जिसमें इसका कुछ नाम लिख करके और इसे बोला कि जाओ अगले टेबल पर, वहां पर आपका वेतन पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा बच्चों, बोलो? वेतन पूछा जाएगा, ठीक है। तब वहां पर गए, इस टेबल का काम खत्म, इस टेबल का काम हो गया। हाँ सर, यहाँ क्या कटा सर, यहाँ पर पर्चा बना। क्या बना बच्चों, पर्चा। अब वली अम्माल कहाँ चले गए बताओ? अब वली अम्माल को दूसरे टेबल पर भेजा गया, जहां पर क्या बताना था बोलो, जहां पर इसको क्या बताना था, दूसरे टेबल पर इसे क्या बताना था गुरुजी, दूसरे टेबल पर इसे बताना था वेतन, यानी क्या कमाई है, कितना इनकम है। अब दूसरे टेबल पर इसे क्या बताना था, जल्दी बोलो। पहले टेबल पर तो नाम बताया, अब दूसरे टेबल पर क्या बताना था बोलो। तो आप बोलोगे सर दूसरे टेबल पर इसे वेतन बताना था। तो वहां पर जाकर के वहां पर एक आदमी ने पूछा तुम्हारी कमाई कितनी है, तुम्हारा वेतन क्या है? तो बोला वली अम्माल। क्या बोला? वली अम्माल। मतलब पागल है क्या, मैं पूछ रहा हूं कितना कमा लेते हो, कितना कमा लेते हो? तो वली अम्माल ने बोला कि गेहूं काटने जाती हूँ, धान काटने जाती हूँ, धान के बदले धान मिल जाता है, गेहूं के बदले गेहूं मिल जाता है, कमाते कहाँ हैं? ठीक है, तो इन्होंने बोला, है ना, इन्होंने बोला कि मैं मैं कमाती नहीं हूं, मैं कटनी कर, आप समझते हैं ना, बिहार में सब लोग समझते हैं कटनी बच्चों, जो काटते हैं उसके बदले मिलता है, बस वही मिलता है, ठीक है। तो चलो बोलो ठीक है ठीक है ठीक है। तो उन्होंने बोला कितना लिख दूं, तो उन्होंने अपने मन से कुछ लिख दिया था, शायद किताब में दिया होगा तो बताना मुझे, ठीक है। अपने मन से उन्होंने कुछ वेतन लिख दिया था बच्चों, ठीक है, हम्म, अपने मन से आ, पता नहीं कुछ लिख दिया होगा, अपने ही मन से उन्होंने कुछ अपना वेतन लिख दिया था। अब उन्हें एक पर्चा दिया गया और उस पर्चे पर उस पर्चे पर उस पर्चे पर लिखा गया और उस, है ना, उस पर्चे को देकर एक कमरे में भेजा गया। एक कमरे में भेजा गया, बताओ किस कमरे में भेजा गया? एक पर्चा देकर के वली अम्माल को किस कमरे में भेजा गया? तो बच्चों एक पर्चा देकर के वली अम्माल को 48 नंबर कमरे में भेजा गया। अच्छा नब्बे रुपए, चलो बहुत बढ़िया, अनुमानतः बच्चों वेतन नब्बे रुपए लिखा था, बहुत बढ़िया, ऐसे साथ देते रहो गुरुजी का। चलो अब वल्ली अम्माल को बोलो कहाँ भेजा गया है? अब वल्ली अम्माल को 48 नंबर कमरे में भेज दिया गया एक पर्चा लेकर के कि जाओ वहां जाओ। और बच्चों यहां पर क्या तय होना था, यहां पर इसका, यहां पर किस लिए भेजा? यहां भेजा बच्चों किसके लिए? सीट के लिए, मतलब कि बेड के लिए, मतलब मतलब बेड खाली होगा अस्पताल में तभी ना इलाज होगा। हाँ सर, बेड खाली होगा तभी इलाज होगा। तो यहां पर बेड खाली है या नहीं, बेड खाली है या नहीं, है या नहीं, बेड खाली है या नहीं, इसी चीज को जांच करने के लिए इसे 48 नंबर कमरे में भेजा गया।
ठीक है। अब यहाँ पर जब ये गई है 48 नंबर कमरे में, इसके पहले बच्चों एक छोटा सा लाइन छूट गया, अगर आप इजाजत दें तो हम पीछे घूर के बता दें। हाँ बता देते हैं, आइए। एक लाइन छूट गया कि यहाँ पर जब डॉक्टर ने, यहाँ पर जब डॉक्टर ने इसे देखा था तो जो बड़े डॉक्टर थे, जो विदेश से पढ़ के आए थे, जो विदेश से पढ़ के आए थे, उन्होंने कहा था I want that girl admitted now, यानी मैं चाहता हूँ कि इस गर्ल को, मतलब इस लड़की को अभी भर्ती कराया जाए। तो बच्चों एग्जाम में पूछा जाएगा कि ये बात किसने बोला था, I want that, I want that, I want that girl admitted now, girl admi admitted now, admitted now, Hindi में लिखा रहेगा है ना कि I want that girl admitted now. ऐसा किसने बोला था, किसने बोला था? तो बच्चों ऐसा बोला था बड़े डॉक्टर ने। ऐसा किसने बोला था? बड़े डॉक्टर ने कहा था कि मैं चाहता हूँ कि इस लड़की को अभी भर्ती लिया जाए। उसके कहने के बावजूद भी, उसके कहने के बावजूद भी पूरा प्रोसेस किया गया, पूरा प्रक्रिया किया गया, नाम पूछा गया, वेतन पूछा गया, पर्ची काटा गया, जबकि बड़े डॉक्टर ने बोला था कि I want that girl admitted now. ठीक है बच्चों, और बड़े डॉक्टर ने ही बताया था कि इसे कौन सा रोग है, इसे कौन सा रोग है, तो बच्चों इसे रोग है मेनिनजाइटिस, है ना, मेनिनजाइटिस। बच्चों लाला लाजपत राय का आपने सुना होगा कि उसके माथे पर लाठी मारने से उसे मेनिनजाइटिस रोग हो गया था। मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के लिए कील साबित होगी, ऐसा किसने कहा था? लाला लाजपत राय ने। अंग्रेजों ने उसके माथे पर लाठी मारा था और उसको मेनिनजाइटिस रोग हो गया था, जिसकी वजह से लाला लाजपत राय मर गए थे। तो बच्चों यहाँ पर याद रखना कि इसको भी कौन सा रोग हो गया था, है ना, पापपाती को कौन सा रोग है? तो बच्चों पापपाती को मेनिनजाइटिस रोग हो गया था। कौन सा? मेनिनजाइटिस, मेनिन मेनिनजाइटिस रोग हो गया था, है ना, जाइटिस रोग। पापपाती को भी मेनिनजाइटिस रोग था बच्चों, जो लाला लाजपत राय को हुआ था, ठीक है ना। चलिए ध्यान देते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ बच्चों आते हैं। अब क्या हुआ, इसको कहाँ भेजा गया था बताओ? अब इसे 48 नंबर कमरे में भेजा गया था और ये बहुत देर से वहाँ पर जब गई 48 नंबर कमरे में, तो देखा वहाँ पर टेबल पर कोई नहीं बैठा है, वहाँ पर टेबल पर कोई नहीं बैठा है। और लगभग बच्चों ये अपने बेटी से, ये एक माँ जिसकी बेटी स्ट्रेचर पर लेटी है, जिसकी बेटी अब मरने वाली है, ऐसा सांस थोड़ा थोड़ा चल रहा है, उस बेटी को छोड़कर माँ उससे डेढ़ घंटे दूर थी। बच्चों माँ कितने घंटे देर थी बताओ बेटी को छोड़कर? तो कहना गुरुजी डेढ़ घंटे, है ना। माँ डेढ़ घंटे अपनी बेटी को छोड़कर दूर थी। उसके बाद में एक व्यक्ति आया, उसके बाद में एक व्यक्ति आया और उस व्यक्ति ने क्या बेड दे दिया? क्या उस व्यक्ति ने बेड दे दिया या नहीं?
है ना? नहीं बच्चों, उस व्यक्ति ने आकर बोला कि कल आना सुबह साढ़े सात बजे। उस व्यक्ति ने क्या बोला? कल आना सुबह साढ़े सात बजे। बोला बच्चों, है ना, कल आना <clears throat> सुबह साढ़े सात बजे। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वल्ली अम्माल को अस्पताल कितने बजे बुलाया गया? तो कहना गुरुजी वल्ली अम्माल को अस्पताल सुबह साढ़े सात बजे बुलाया गया। ठीक है, अब ये बात सुनकर, ये बात सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे वल्ली अम्माल की मतलब कि जान निकल जाएगी कि मेरी बेटी का इलाज करवाना है और ये कह रहा है साढ़े सात बजे आने। और जब आप अस्पताल जाएंगे बच्चों तो वहाँ ऐसे ऐसे स्मेल होते हैं, ऐसा ऐसा गंध होता है आसपास में कि उस गंध को सूंघ करके आपको लगेगा आप बेहोश हो जाओगे, आपका सिर चकराएगा। तो ठीक ऐसा ही हाल हो गया था वल्ली अम्माल का। ऐसा लग रहा था अब शरीर में जान नहीं बचा है, अब ये बस, अब ये बस बच्चों, अब ये बस अपने बेटे के, है ना, अपनी बेटी के पास जाने चाह रही थी। तो बहुत दौड़ते दौड़ते वल्ली अम्माल इधर से उधर से भूल गई थी। एक मतलब अनपढ़ स्त्री जो पढ़ी नहीं है उसको क्या पता एक बड़े शहर में। तो ये बच्चों दौड़ते दौड़ते गई तो देखा तब तक में चारों तरफ गेट लग गया था। तब तक देखा बच्चों कि चारों तरफ गेट लग गया था, सभी लोग अपने घर ना, मतलब सभी डॉक्टर वगैरह जो थे और सभी लोग चले गए थे, गेट लग गया था पूरी तरह से, इस तरह से गेट लग गया था। और गेट के उस पार में, गेट के उस पार में इसकी बेटी अभी भी स्ट्रेचर पर लेटी हुई थी। गेट के इस पार में इसकी बेटी अभी भी स्ट्रेचर पर लेटी हुई थी। यहाँ बच्चों पापाती लेटी हुई थी और इसकी माँ इस पार में, इसकी माँ इस पार में रो रही थी, इसकी माँ इस पार में रो रही थी। और बीच में एक है ना, बीच में एक गेटमैन था, बीच में एक गेटमैन था। गेटमैन से इसकी माँ ने कहा, गेटमैन से इसकी माँ ने कहा कि भैया भैया गेट खोल दीजिए, मुझे बेटी के पास जाना है। क्या बोला? भैया भैया गेट खोल दीजिए, मुझे अपनी बेटी के पास जाना है। तो क्या गेटमैन ने गेट खोल दिया? हाँ या ना? क्या गेटमैन ने गेट खोल दिया? बिल्कुल नहीं खोला। उन्होंने बोला तीन बजे गेट खुलेगा या तीन बजे के बाद, ऐसा कुछ बोला था कि गेट जो है वो तीन बजे आना। कितने बजे? तीन बजे। बच्चों यहाँ कहीं लिखा होगा, ठीक है, है ना, यहाँ पर कहीं लिखा होगा बच्चों, उन्होंने बोला कि गेट जो है वो तीन बजे खुलेगी, है ना बच्चों। <laughs> गेट कितने बजे खुलेगी? तीन बजे गेट खुलेगी। और अब इसको इतना खोपड़ी नहीं था कि यहाँ इसकी बेटी पड़ी हुई है और इसको गेट खोल दें तो ये चले जाएगी। उसी, है ना, उसी बीच में एक दूसरा व्यक्ति आया और जिन्होंने अपने जेब से निकालकर गरम गरम नोट दिया। क्या दिया बच्चों? अपने जेब से निकालकर गरम गरम नोट दिया, यानी पैसा दिया। और जैसे ही इसको पैसा मिला इन्होंने तुरंत गेट खोल दिया, तुरंत गेट खोल दिया। और उसी में वल्ली अम्माल को मौका मिल गया। वल्ली अम्माल भी दौड़ करके उसी पैसे, मतलब उसके दिए हुए पैसे से जो गेट खुला उसी में दौड़ करके ये घुस गई और अपने बेटी को सीने से लगा ली।
अपने बेटे को, सॉरी अपने बेटी को सीने से लगा ली। अब ये सोच नहीं पा रही थी, है ना, अब ये सोच नहीं पा रही थी, अब ये सोच नहीं पा रही थी क्या सुबह साढ़े सात बजे फिर से अस्पताल आना है, क्या साढ़ क्या सुबह साढ़े सात बजे तक अस्पताल में रुकना है या फिर यहाँ से घर जाना है, यहाँ से घर जाना है। बच्चों बताओ इन्होंने क्या फैसला लिया, इन्होंने क्या फैसला लिया, एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप लोग। इन्होंने फैसला लिया बच्चों, इन्होंने अपनी बेटी को ऐसे ही हालात में जो बेटी थी, इन्होंने अपनी बेटी को अपने सीने से लगाया, गोद में उठाया और अस्पताल से बाहर निकल गई, अस्पताल से बाहर निकल गई। और अस्पताल से बाहर निकलकर बच्चों, अस्पताल से बाहर निकलकर इन्होंने एक रिक्शा किया। क्या किया बच्चों, इन्होंने एक रिक्शा किया और इस रिक्शे में बच्चों अपनी बेटी को बैठाया, इस रिक्शे में अपनी बेटी को बैठाया। एग्जाम में पूछा जाता है कि अस्पताल से वह कैसे वापस आई, तो रिक्शे में, रिक्शे का रंग कैसा था बच्चों, तो पीले रंग का रिक्शा था। एग्जाम में पूछा जाता है कि किस रंग के रिक्शे में वल्ली अम्माल अपने बेटी को वापस लेकर आई थी, तो वल्ली अम्माल बच्चों अपने बेटी को पीले रंग के रिक्शे में बैठाई और मन ही मन सोचने लगी कि चलिए गांव के अस्पताल में इसका इलाज कराते हैं। नहीं, ऐसा नहीं सोचा। क्यों नहीं गांव के अस्पताल में इलाज कराना चाह रही थी, आखिर क्या हुआ था? वल्ली अम्माल क्यों नहीं गांव के अस्पताल में अपनी बेटी का इलाज कराना अब चाह रही थी? क्योंकि शहर से तो इसे धोखा मिला था। गांव के अस्पताल में भी अपनी बेटी का इलाज इसलिए नहीं कराना चाह रही थी क्योंकि गांव वाले ही शहर भेजे थे, गांव के अस्पताल वालों ने ही शहर भेजा था और न बच्चों शहर में इलाज हुआ न ही गांव में, इसलिए अब ये अब ये अस्पताल में इलाज कराना नहीं चाहती थी। अब ये अस्पताल में इलाज कराना नहीं चाहती थी, ये है ना, ये मन ही मन कह रही थी कि हम भस्म लगा देंगे, इसको क्या करेंगे, भस्म लगा लेंगे, ओझे को दिखा देंगे, ओझा गुनी करवा देंगे, ठीक है, अगर मेरी बेटी ठीक हो जाती है तो हम इसे, है ना, तो हम वेदीश्वरन मंदिर में इसके लिए मन्नत मांगा था। क्या मांगा था बच्चों, मन्नत। वेदीश्वरन मंदिर में, कहा, वेदीश्वरन, है ना, वेदीश्वरन मंदिर में इसके लिए मन्नत मांगा था और कहा था अगर अगर मेरी बेटी ठीक हो जाती है, अगर मेरी बेटी ठीक हो जाती है तो हम वेदीश्वरन मंदिर में इसके लिए मिठाई चढ़ाएंगे या फिर जो कह लीजिए, ठीक है ना। इसके लिए पहले बच्चों क्या करेंगे, इन्होंने आ, मतलब कि भड़ वेदीश्वरन जी के मंदिर जाकर के दोनों हाथों से, है ना, रेजगाड़ी भरकर भगवान को भेंट चढ़ाएंगे। क्या चढ़ाएंगे बच्चों, रेजगाड़ी, मतलब कुछ मिठाई का नाम होगा। क्या चढ़ाने की बात हो रही है बताओ, क्या चढ़ाने की बात हो रही है, रेजगाड़ी। क्या बच्चों, रेजगाड़ी, रेजगाड़ी, रेजगाड़ी कोई मिठाई का नाम होगा, ठीक है, रेजगाड़ी या फिर कुछ भी होगा, रेजगाड़ी चढ़ाएंगे। खैर ये नहीं पूछा गया एग्जाम में। किस मंदिर में मन्नत मांगा था, तो वेदीश्वरन मंदिर में मन्नत मांगा था। बच्चों।
अब सोचिए, अब सोचिए आप लोग कि क्या हुआ होगा पापपाती का। क्या पापपाती जीवित बची होगी या पापपाती मर गई होगी? क्या मदुरै शहर के अस्पताल में लोगों ने पापपाती के लिए अच्छा व्यवहार किया या बुरा व्यवहार किया? उसके बाद डॉक्टर दौड़ते हुए आए, जो बड़े डॉक्टर थे वो दौड़ते हुए आए और उन्होंने बोला, उस डॉक्टर ने बोला कि सुनो सुनो, पहली बात सुनो। उस डॉक्टर ने अपने अधीनस्थ डॉक्टरों से, डॉक्टर धनशेखर थे, नर्स मिरांडा थी, उन सभी से पूछा वो लड़की कहाँ है? बोला कौन सा लड़की? बोला वही लड़की जिसको मैंने भर्ती करने बोला था। बोला वो तो चले गई। बोला क्या वो चले गई? उसे मेनिनजाइटिस रोग था, तुम लोग समझते भी हो मेनिनजाइटिस रोग क्या होता है? तो बोला हाँ वो चले गई, सुबह साढ़े सात बजे आएगी। सुबह कितने बजे आएगी बच्चों बताओ? सुबह साढ़े सात बजे आएगी। तो डॉक्टर ने क्या बोला पता है? डॉक्टर ने क्या बोला पता है? बोलो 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 बोलो। डॉक्टर ने बोला वो सुबह सात बजे तक मर जाएगी। क्या बोला डॉक्टर ने? बोला कि वो सुबह सात बजे तक मर जाएगी। और बच्चों जब डॉक्टर ने बोला है तो ये सच में ऐसा हुआ होगा और 100% बच्चों गारंटी है कि वो लड़की सुबह सात बजे से पहले मर गई होगी। ठीक है, सुबह सात बजे से पहले वो लड़की मर गई होगी। तो ये थी बच्चों पाप पाती की कहानी, जो एक छोटी सी गांव की लड़की थी जिसके गांव का नाम मुन्ना डी पट्टी था, जिसके पिताजी इस दुनिया में नहीं थे। उसको तेज बुखार होने की वजह से उसके गांव वालों ने कहा कि इसको बड़े शहर लेके जाइए, और जब बड़े शहर ले <laughs> लेकर गया तो फिर वहाँ देखा कि वहाँ भी डॉक्टर जो थे और वहाँ के जो कर्मचारी थे वो पैसा लेकर के काम करते थे। जिस गेट को खुलवाने के लिए वल्ली अम्माल ने 10 मिनट तक 20 मिनट तक मन्नतें मांगी, हे भगवान हे प्रभु खोल दीजिए, मेरी बेटी उस पर मर रही है, लेकिन उन्होंने गेट नहीं खोला। और जैसे ही बीस रुपए तीस रुपए मिला तो <laughs> गेट खोल दिया गया बच्चों। ठीक है, तो पैसे लेकर के बहुत सारे ऐसे जगह हैं बच्चों, बहुत सारे ऐसे शहर हैं जहां पैसे लेकर के अभी भी काम होते हैं। ये बहुत बुरा लगता है कि आदमी का जीवन भी पैसे के सामने अब बहुत कम पड़ गया है। और बच्चों ये पाप पाती मुझे पूरा भरोसा है कि मर ही गई होगी, ये जीवित नहीं बची होगी। ठीक है, कोई क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए बच्चों <laughs> तो मुझे लगता है कि आप आराम से, ठीक है, बना दोगे मुझे, ठीक है।
आराम से बना दोगे, ठीक है। बोलो बच्चों, टेस्ट लिया जाए। कोई भी क्वेश्चन अगर यहाँ से पूछा जाएगा तो आप बना दोगे, मुझे पूरा भरोसा है। रोने वाला सिचुएशन है। <laughs> हाँ बोलो बच्चों, टेस्ट लिया जाए, एक छोटा सा टेस्ट हो जाए, ठीक है। <clears throat> एक छोटा सा टेस्ट ले जाए बच्चों, लिया जाए, ठीक है। हाँ, छोटा सा टेस्ट हो जाए तो बोलो यस और नो, ठीक है। आ जाओ पहला क्वेश्चन बच्चों कि हम लोग जो पढ़ रहे हैं नगर कहानी की मुख्य पात्रा कौन है। नगर कहानी की मुख्य पात्रा बच्चों बोलो, प्रमुख पात्रा कौन है। तो नगर कहानी की जो मेन कैरेक्टर है, जो मुख्य पात्रा है वो कौन है, तो आप बोलेंगे इसकी जो मेन कैरेक्टर है वो है बच्चों पाप पाती। कौन है? पाप पाती मेन कैरेक्टर है। अगर पूछा जाए कि इसकी उम्र के बारे में कि इसकी उम्र कितनी है, तो बच्चों 12 वर्ष कह देना। अगर आपसे पूछा जाए कि इसे किस रोग से ग्रसित है, किस रोग से ग्रसित है, तो कहना बच्चों इसको जो रोग है उसका नाम है मेनिनजाइटिस, है ना। मेनिनजाइटिस रोग से ग्रसित थी, है ना। मेनिनजाइटिस रोग में सबसे पहले पूछा जाएगा पापपति को सबसे पहले क्या हुआ था बच्चों, पापपाती को सबसे पहले क्या हुआ था, तो कहना बच्चों सबसे पहले तेज बुखार आया था, है ना, तेज बुखार आया था। किसके कहने के बावजूद भी पापपाती अस्पताल में भर्ती नहीं हो पाई, किसके कहने के बावजूद भी, किसके कहने के बावजूद, जल्दी बोलो, किसके कहने के बावजूद, है ना। तो आप सभी बोलेंगे कि सर बड़े डॉक्टर ने कह दिया था कि इसको भर्ती कीजिए, फिर भी ये भर्ती नहीं हो पाई। तो किसके कहने के बावजूद भी पापपाती अस्पताल में भर्ती नहीं हो पाई, तो कहना बड़े डॉक्टर के, है ना, बड़े डॉक्टर के कहने के बावजूद भी भर्ती नहीं हो पाई। पापपाती को कहाँ लेटाया गया था, अगर आपसे पूछे बच्चों कि पापपाती को <laughs> कहाँ लेटाया गया था, कहाँ लेटाया गया था, तो कहना बच्चों पापपाती को स्ट्रेचर पर, कहाँ बोलो, स्ट्रेचर पर, स्ट्रेचर पर पापपाती को लेटाया गया था। कितने डॉक्टरों ने घेरा था, कितने डॉक्टरों ने घेरा था, तो कहना बच्चों कितने डॉक्टरों ने, तो आंसर होगा छह डॉक्टरों ने घेरा था। हेड नर्स का नाम क्या था, हेड नर्स का नाम बताओ, तो हेड नर्स का नाम मिरांडा था बच्चों, हेड नर्स का नाम मिरांडा था। वल्ली अम्माल को, वल्ली अम्माल को कितने नंबर कमरे में भेजा गया, वल्ली अम्माल को कितने नंबर कमरे में भेजा गया, तो आप बोलोगे सर 48 नंबर कमरे में वल्ली अम्माल को भेजा गया था। पूछा जाएगा बच्चों कि वल्ली अम्माल को सुबह सुबह कितने बजे बुलाया गया, तो वल्ली अम्माल को सुबह साढ़े सात बजे बुलाया गया, सुबह साढ़े सात बजे बुलाया गया वल्ली अम्माल बच्चों, है ना। वल्ली अम्माल पापपाती को किस रंग के रिक्शे में लेकर गई, किस रंग के रिक्शे में लेकर गई, तो आप बोलोगे सर रंग का नाम था ना, रंग क्या था, पीले रंग के रिक्शे में, पीले रंग के रिक्शे में ले गई। तीसरा अगर आपसे पूछा जाए किस रंग के रिक्शे में, पीले रंग के रिक्शे में ले गई बच्चों वल्ली अम्माल के उन्होंने उन्होंने मन्नत कहाँ पर मांगी थी, मन्नत कहाँ पर मांगी, तो कहना बच्चों वेदी स्वर्ण मंदिर में, वेदी स्वर्ण मंदिर में इसके लिए मन्नत मांगा था। किसने बोला था आई, है ना, आई वांट, किसने बोला था I want that girl admitted now, I want that girl that girl admitted now, admitted now, ऐसा किसने बोला था, किसने कहा था? आई, है ना, I want that girl admitted now. तो आप बोलोगे कि सर बड़े डॉक्टर ने बोला था, बड़े डॉक्टर ने बोला था, बड़े डॉक्टर ने बोला था I want that girl admitted now. ठीक है बच्चों, सुजाता का वास्तविक नाम क्या है? सुजाता का वास्तविक नाम, तो आप कहेंगे सुजाता का वास्तविक नाम है एस रंगराजन। रंगराजन। नगर कहानी के अनुवादक कौन है? नगर कहानी के अनुवादक, अनुवादक कौन है? तो नगर कहानी के अनुवादक हैं ए जमुना। कौन है? ए जमुना अनुवादक हैं, ए जमुना अनुवादक हैं। नगर कहानी किस भाषा की है? नगर कहानी की भाषा बताइए, नगर कहानी की भाषा क्या है? आप बोलेंगे कि सर नगर कहानी की जो भाषा है वो तमिल है, वो तमिल है, वो तमिल है। क्या पूछा जाएगा? हर कुछ याद है बच्चों, हर कुछ याद है, हर कुछ याद है। बोलो यस और नो। क्या आपको लगता है कि इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन कहीं से पूछा जाए क्या मेरे बच्चों को कहीं दिक्कत होगा? माँ उसके माथे में क्या लगाने की बात कर रही थी, याद कर लेना बच्चों, है ना, खड़िया मट्टी। क्या लगाना चाहती थी माँ? माथे में क्या लगाना चाहती थी बताओ? अब जब इलाज नहीं होगा तो माँ माथे में क्या लगाना चाहती थी? तो माथे में बच्चों खड़िया मट्टी। क्या लगाना चाहती थी? खड़िया मट्टी लगाना चाहती थी, खड़िया मिट्टी, है ना, खड़िया मिट्टी लगाना चाहती थी माथे में। ठीक है, चलो बच्चों देखते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन, कुछ कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन, है ना, सब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में चर्चा करते हैं। इस चैप्टर से दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं सब्जेक्टिव। पहला बच्चों, पापपाती कौन थी? पापपाती, पापपाती कौन थी? पापपाती, पापपाती कौन थी? कौन थी? कौन थी? और वह बड़े शहर, है ना, कौन थी और वह बड़े शहर, और वह बड़े शहर क्यों लाई गई थी? बड़े शहर क्यों लाई गई थी? क्या जवाब है आपके पास? क्यों लाई गई थी? क्यों लाई गई थी? क्या आपके पास बच्चों इसका जवाब है? क्या इस क्वेश्चन का जवाब आपके पास है? हाँ गुरुदेव, सब्जेक्टिव पढ़ने में बहुत मन लगता है। और पापपाती कौन थी और वह बड़े शहर क्यों लाई गई थी? तो इसका आंसर है कि सर पापपाती जो है ना, पापपाती कौन थी? तो पापपाती वल्ली अम्माल की पुत्री थी जो बड़े शहर इलाज के लिए लाई गई थी, बड़े शहर इलाज के लिए लाई गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा जाएगा बच्चों, है ना, बड़े डॉक्टर के कहने के बावजूद भी, बड़े डॉक्टर के, के कहने के बावजूद भी, कहने के बावजूद भी, बावजूद भी, बावजूद भी पापपाती अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाई? भी पापपाती अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाई? अस्पताल में, अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाई? <laughs> भर्ती क्यों नहीं हो पाई?
क्यों नहीं हो पाई? क्या जवाब है आपके पास? क्या इस क्वेश्चन का जवाब है? क्या आपके पास बच्चों इसका जवाब है कि बड़े शहर के सॉरी बड़े डॉक्टर के कहने के बावजूद भी पापपाती अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाई? तो आप कहेंगे सर जवाब है इसका कि बड़े बड़े डॉक्टर के कहने के बावजूद भी पापपाती अस्पताल में भर्ती नहीं हो पाई, क्योंकि जो अस्पताल के कर्मचारी थे, अस्पताल के बड़े डॉक्टर के छोड़कर जो अन्य सभी डॉक्टर थे या अस्पताल के जो कर्मचारी थे वो व्यवहार कुशल नहीं थे। शायद उस अस्पताल में घूस लेने से जल्दी काम होता था, इसलिए पापपाती को अस्पताल में भर्ती नहीं कराया गया। इसलिए पापपाती को अस्पताल में भर्ती नहीं कराया गया क्योंकि वहाँ के जो कर्मचारी थे वो व्यवहार कुशल नहीं थे, वो संवेदनशील भी नहीं थे और वो शायद नहीं चाहते थे कि किसी की जान बचे बच्चों, ठीक है, ऐसा इसलिए हुआ। एक दो क्वेश्चन और इसमें आते हैं, बहुत आसान आता है बच्चों। यहाँ से सर बेड खाली नहीं था, अरे बेड खाली नहीं है इसका झांसा दिया था बच्चों, इमरजेंसी में बेड खाली हो जाता है, अगर बेड खाली नहीं भी है तो बेड खाली हो जाता है रे, ठीक है। चलो बच्चों हो जाएगा, बताओ इस है ना, कितने बच्चों को लग रहा है कि सर हमारा नगर चैप्टर कंप्लीट हो गया? कितने बच्चों को ऐसा भाव आ रहा है कि गुरुजी हमारा ये चैप्टर समाप्त हो गया और यहाँ से चाहे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए या सब्जेक्टिव, ये हमारा हंड्रेड परसेंट बनेगा। बच्चों जितने भी बच्चे इस वीडियो को देखेंगे, बस आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग देखिए वीडियो तो देख लिए, पर आपके पास इसका एक नोट्स होना चाहिए। एक नोट्स प्यारे बच्चों आपके पास होना ही चाहिए। अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो मतलब ऐसा नहीं कि नोट्स नहीं है तो आप फेल हो जाएंगे, ऐसा नहीं है, लेकिन आपके पास नोट्स होना चाहिए बच्चों। अगर आप चाहते हैं कि हमारा वर्णिका से एक नंबर भी ना छूटे तो बच्चों एक बार नोट्स जरूर आप लोग ले लीजिए, ठीक है। हम ऐसा नहीं कहते बहुत ज़्यादा फीस है हमारा, ठीक है, आपको इसका पूरा नोट्स मिलता है, हम दे भी चुके हैं। और बच्चों ऑल सब्जेक्ट का, ऐसा नहीं कि सिर्फ इसका नोट्स, ऑल सब्जेक्ट का आप जिस गुरु से पढ़ते हैं, जिस भी टीचर से पढ़ते हैं, आप संजय सर से पढ़ रहे हैं यानी हमसे पढ़ रहे हैं, आपके पास हमारा नोट्स होना चाहिए। इसको लेने के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए कि सर मुझे आपका नोट्स चाहिए, या बच्चों कॉल करके बोलिए बासठ जीरो तेरह बीस पाँच सौ अंठानवे पर कॉल करके बोलिए कि मुझे नोट्स चाहिए, ठीक है बच्चों। और सबसे पहले सभी बच्चे इसका ऐप डाउनलोड कीजिए जिसका नाम है Disha Online Classes. ऐप का क्या नाम है बच्चों बताओ? Disha online classes app download कीजिए। और ऐप के लिए बच्चों हम स्पेशल एक आदमी कल से रख रहे हैं जो आपके लिए बच्चों टेस्ट लगाएगा, तो आपको टेस्ट भी मिलेगा। और यही नंबर है, इसमें आपको बच्चों जितने भी क्लासेस हुई हैं सारा क्लास बच्चों आपको एक जगह मिलता है एप्लीकेशन पर। जो भी क्लास होता है तुरंत आपको ऐप पर, YouTube पर खोजना पड़ेगा, पर ऐप पर एकदम शेड्यूल से दिया गया है। बोलो हाँ या ना, दिया है ना? जो जो बच्चे परचेज किए आपको पता है कि सर वहाँ दिया है। अब हम नोट्स देना भी शुरू कर दिए हैं। तो सब लोग से रिक्वेस्ट है बच्चों कि जितने भी बच्चे हैं सब लोग मम्मी पापा भैया को बोल के कि हमको संजय सर का नोट्स चाहिए, आप लोग लीजिए। मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये फीस है बच्चों। अगर हम चाहें, अगर हम नौ सौ निन्यानवे भी रखेंगे तो बच्चे लेंगे, पर बच्चों हम क्या करते हैं, या फिर हज़ार भी रखेंगे तो, लेकिन मैंने सोचा नहीं, जो हमने रख दिया है ठीक है बच्चों, चार सौ निन्यानवे फीस है, आप सभी लोग ज्वाइन हो जाएंगे। कितने नए बच्चे हैं बताओ?
क्या आप नए हैं बताओ? और इसको प्रिंट करवा लीजिए बच्चों, इसको प्रिंट करवा लीजिए, ठीक है। चलिए एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए, हम नहीं बोले थे बच्चों, भूल गए थे। लाइक की संख्या 1.6 के होनी चाहिए अभी तुरंत, तो फटाफट से आप सभी लोग लाइक कर दीजिए क्लास को, ठीक है। और बताओ कैसा लगा क्लास, कैसा लगा बच्चों बताओ। कल इसका ऑब्जेक्टिव कराएँ सर, आप फिगर मस्त बनाते हैं। <laughs> अच्छा कल इसका ऑब्जेक्टिव कराएँ या ऑब्जेक्टिव पहले करा दें, कल नया चैप्टर करें बोलो कि बच्चों कल इसका ऑब्जेक्टिव कराएँ, कल इसका क्या होना चाहिए बोलो। एक तो है बच्चों कि कल हम इसका, या तो हम इसका रिकॉर्डेड कर दें ऑब्जेक्टिव, रिकॉर्डेड करके डाल दें ऑब्जेक्टिव बच्चों, या हम कल नया चैप्टर बोलो। जितने बच्चों को लगता है सर कल इसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कल करा दीजिए, ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव कल करा दीजिए, तो बच्चों एक दबाएँ। अगर आपको लगता है नहीं सर ये आप रिकॉर्ड करके डाल दीजिए और कल नया चैप्टर करा दीजिए, लास्ट वाला चैप्टर कल खत्म हो जाएगा अगर लास्ट चैप्टर होगा तो, लास्ट चैप्टर के लिए तो दो दबाएँ। बताइए क्या करें हम हम बच्चों इसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव <clears throat> मतलब कि डाल दें रिकॉर्ड करके और इसका नया चैप्टर करा दें, या फिर ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करा दें। न्यू सर मॉर्निंग में सर नहीं बच्चों मॉर्निंग में मत पढ़वाओ, रोज मॉर्निंग में मत पढ़ाओ, को हमको बहुत सारा काम रहता है, ज़्यादा क्लास होने से आप लोग भी बोर हो जाते हो, ज़्यादा क्लास मत करो। चलो एक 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 सर ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव तो एक दबाएँ। चलो बच्चों ठीक है, हम अपने अनुसार देख लेंगे बच्चों जैसा उचित होगा। अधिकांश बच्चों का कहना है गुरुजी कि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करा दो और उसके बाद नेक्स्ट सर क्लास का रूटीन, तो वो तो आपको पेड बैच में मिलता है बच्चों, पेड व्हाट्सएप क्लास में जुड़े हैं तो रूटीन हम देते रहते हैं। रूटीन यही है बच्चों, ध्यान दीजिए मैं समझा देता हूँ कि संडे से शुरू होता है, सॉरी मंडे से शुरू होता है, सैटरडे तक क्लास होता है। ऊपर के चार दिन बच्चों, चार दिन ऊपर में अगर हम देखें, सॉरी दो दिन ऊपर के, नहीं नहीं चार दिन, हाँ ऊपर के चार दिन जो है बच्चों, ऊपर के चार दिन इधर इधर साइंस नहीं, इधर पहला बच्चों संस्कृत होता है, दो दिन संस्कृत होता है और उसके बाद चार दिन साइंस होता है, चार दिन साइंस होता है, ठीक है ना। और इधर बच्चों हमारा चार दिन मैथ होता है, मैथ होता है, मैथ होता है, मैथ होता है और दो दिन हिंदी होता है, है ना। यानी कल हम देखें तो कल एक मतलब पहली पाली में हमारा साइंस होगा और दूसरी पाली में मैथ होगा, दो क्लास एक दिन में होता है शाम को, ठीक है। चलो देखते हैं बच्चों कैसा होगा, हम देखेंगे। नेक्स्ट चैप्टर बोलोगे तो हम इसका रिकॉर्डेड डाल देंगे और अगला चैप्टर हम करवा देंगे, ठीक है। इसका रिकॉर्डेड डाल के अगला चैप्टर हम करवा देंगे। लव यू बच्चों, पढ़ते रहिए, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद। ठीक है, सब लोग नोट्स ले लेना बच्चों, जो लोग भी नहीं परचेज किए सब लोग नोट्स कम से कम खरीद लीजिए, चार सौ निन्यानवे में पूरा नोट्स मिलता है। धन्यवाद आप सभी का बच्चों, नोट्स मिलता है, वीडियो क्लास सब कुछ।